नमस्ते, मेरा नाम Dr. Nishant Yagnick है। मैं Senior Consultant हूँ Neurosurgery में Manipal Hospital Gurugram में, और आज मैं आपको अ, समझाऊंगा कि stress kya hota hai और stress से हमारे ब्रेन और हमारे spine पे क्या इफेक्ट पड़ता है। हम रेगुलरली बात करते हैं कि मैं बहुत stress में हूं या ये बंदा बहुत stress में है, बट stress होता क्या है? Stress दो कारणों से होता है। पहला कारण ये होता है कि हमें बहुत सारी चीजें एक साथ जब हैंडल करनी पड़े तो stress होता है। नंबर टू रीजन होता है कि हमें कुछ चीज किसी टाइम लिमिट के अंदर अंदर करनी है तो stress बनता है। और stress से हमारी बॉडी को होता क्या है? देखिए, जब हम जंगलों में रहते थे तब हम, हम हमें stress होता था जब किसी जानवर से हमें बचना है या किसी शिकार को पकड़ना है, और इसमें हमें हमारे कुछ हार्मोन्स होते थे जो हाई हो जाते थे उस टाइम पीरियड के लिए। अभी क्या हो रहा है, हमें मीटिंग से टाइम पे अटेंड करनी है, बच्चों को टाइम पे स्कूल में छोड़ना है, वापस घर पे आना है, बिल्स पे करने हैं, तो ये हार्मोन्स जो कभी-कभी हमारे बॉडी में हाई होने चाहिए, ये 24 घंटे हाई ही रहते हैं, और इसके वजह से हमारी बॉडी, स्पेशली हमारे ब्रेन और spine पे इफेक्ट पड़ता है। ब्रेन पे सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्ट इसका ये है कि इसमें होता है हेडेक। सिर में दर्द के कारणों में से stress सबसे इंपॉर्टेंट कारण हो गया आजकल। और मेरा हमेशा एक फोकस रहता है कि जो भी पेशेंट मेरे पास आए हेडेक के साथ, उसमें बशर्ते कि सिर्फ दवाइयां चला के पेशेंट को ठीक करने में मैं चाहता हूं कि उनका stress लेवल करके, उनको वेलनेस देके हम दवाइयां धीरे-धीरे करके कम करें और एक लॉन्ग टर्म, एक लंबे समय तक हम इलाज पैदा करें। लेकिन हेडेक्स की प्रॉब्लम क्या है कि हमें लगता बहुत बार है कि ये stress से हेडेक हो रहा है। कभी-कभी हेडेक्स होते हैं कुछ डेंजरस कारणों की वजह से, ब्रेन में ट्यूमर्स की वजह से, ब्लीड के वजह से या दूसरे कुछ डेंजरस कारण होते हैं। Stress समझ के हेडेक को सिंपल समझना एक बहुत बड़ी गलती है। पेशेंट्स मेरे पास कभी-कभी आते हैं सोच के कि भाई वो stress में हेडेक था, लेकिन कभी-कभी बहुत लेट हो जाता है। तो किसी भी हेडेक को इग्नोर मत कीजिएगा, stress हेडेक को स्पेशली कभी इग्नोर मत कीजिएगा, क्योंकि अगर इससे छुटकारा नहीं पाया तो बाद में जाके ब्रेन में डिजेनरेटिव डिजीजेस, उम्र के साथ आने वाली बीमारियों, बीमारियां बहुत जल्दी आनी शुरू हो जाती हैं। Spine पे सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है stress का, खासकर शोल्डर्स के बीच में जो नेक का spine होता है उसको बोलते हैं सर्वाइकल, और नीचे जो पीठ लोअर बैक का spine होता है उसमें बोलते हैं हम लंबर डिस्क में। धीरे-धीरे करके हमारी बॉडी अलग-अलग लोगों में अलग-अलग जगह पे stress लेती है। कुछ, कुछ लोगों को लगता है कि दिन के एंड में मुझे गर्दन में दर्द हो रहा है, कुछ लोगों को लगता है सिर में, कुछ लोगों को लगता है पीठ में दर्द हो रहा है। और बॉडी शुरू में तो ट्राई करती है कि इसको फाइट कर सके, आपको रिलीफ पैदा कर सके, लेकिन धीरे-धीरे करके शरीर थक जाता है। तो इसमें लिगामेंट्स खिंचते हैं, श-, spine के डिस्क खिंचते हैं और अल्टीमेटली आपकी नर्व्स में एक प्रेशर पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से सुनपन, चलने में दिक्कत, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस और यूरिनरी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसलिए stress को कभी इग्नोर मत करना। इसके पहले कि शरीर के साथ बहुत लेट हो जाए, इसके लिए एक ओपिनियन लेना, कोशिश करना कि हम दवाई से और वेलनेस से ऐसी सिचुएशंस पैदा करें कि जिसमें आप लंबे समय तक stress भी झेलें और हेल्दी भी हो जाएं। Thank you.